बेसिकली मैंने जो लास्ट वीडियो में आपको choke coil के बारे में पढ़ाया था आई आई थिंक आपको समझ आ गया होगा। तो ये उसके नोट्स है जो मैंने आपको बोर्ड पे पढ़ाए थे और ये छोटा सा मैंने फ्लो चार्ट बना दिया है जिस वजह से आपको जो मैंने पिछली वीडियो में बताया था वो भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट पेज है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और ये हमारा सेकंड पेज है। Thank you for watching our video. Video अच्छी लगती हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसी टाइप से मैं नोट्स भी डालती रहती हूँ।